इस्राइल के गाजा में हमास के खिलाफ ओपरेशन शुरू होते ही इरान समर्थित कई चरम 35 अंगटनों ने इस्राइल पर हमले शुरू कर दिये थे हलाकि इन समुहों की इस्राइल में बरसों पुरानी दुश्मनी है बावजूद इसके अब तक छिटपुट हमले करने वाले ये समुह अब खुले आम हमले कर रहे हैं फिलिस्तीन के समर्थन में उत्रे ये सभी समुह एक साथ मिलकर इस्राइल पर हमलावर है गाजा पर हमास के कबजे का समर्थन करने वाले ये संगठन अब इस्राइल को खोली धंकिया देने लगे हैं हर देन इन समुहों की ओर से भीशन हमलों को अंजाम दिया जा रहा है इससे पुरे मिडिलीस्ट में तनाव चरम पर है इस्राइल को कई मोर्चों से हमलों का सामना क को था वही होने जा रहा है दरसल हिजबुला और इस्राइल बॉर्डर साथ अक्टूबर के बाद से ही सुलग रहा है और हिजबुला रोजाना इस्राइल पर दनादन रॉकेटों की बरसात कर रहा है जिसमें कई इस्राइलियों की जान भी गई है लेकिन अब लेबनान से आगे गए रॉकेट ने 37 जुलाई 2024 को इसराइली कबजे वाले गोलान हाइट्स को निशाना बनाया जहां मजदल शम्स के डूश शहर के फुटबॉल के ग्राउंड पर एक मिसाईलागिरी दावा है कि इस हमले में 12 लोगों की जान चली गई है तो वहीं 20 से जादा लोग खायल भी हो गए इसमें जादा तर युवा और बच्चे शामिल थे यह हमला पिछले कई महीनों से चला आ रहा है तीकी दुश्मनी के बाद भी एक भी शण हमला है इस से दोनों देशों के बीच का संगर्श और बढ़ने की आशंका जताई जाने लगी इस्राइल और हिजबूला के बीच कभी भी अभेंकर युद छिड सकता है इस्राइल ने इस हमले के पीछे लिबनान के हिजबूला समू का हाथ मानते हुए आरोप लगाया साथ ही हमले में इस्राइल ने तगडा जवाब देने की भी कसम खाई है Hezbollah is attacking our citizens in the north firing thousands of rockets and missiles and UAVs at northern Israel targeting families, homes and communities the IDF is currently holding a situational assessment and we will prepare for a response against Hezbollah, we will finish our assessments and we will act घटना से जुड़े कई वीडियोस भी सामने आया है इसमें देखा जा सकता है कि फुटबाल ग्राउंड की दीवारे शतिग्रस्त हो गई है तो वहीं बच्चों की साइकले गिरी हुई है हमले के तुरंद बाद ही इसराइली रक्षामंत्री घटना स्थल पर पहुँचे जहां उन्होंने हालात की जानकारी लिए वहीं एक वीडियो में हमले से उठा बड़ा धुए का गुबार दिखाई दे रहा है साथ ही इलाके में साइरन की तेज आवाज भी सुनाई दे रही है दावा है कि मिसाइल अटैक इतना भैंकर था कि इसकी गूंच काफी दूर तक सुनाई पड़ी इस से आसपास के इलाकों में रहने वाले लोगों में भी दहशत मच गे सभी लोग अंडर ग्राउंड बंकरों की और भाग खड़े हुए इसराईली सेना ने कहा कि 10 से 20 साल की उम्र के बच्चे ग्राउंड पर मौझूद थे हमले के समय वे फुटबॉल खेल रहे थे चश्मदीदों की माने तो हमले से ग्राउंड में भैयानक मनजर देखने को मिला जहां जमीन पर बच्चों के शव पड़े थे और आग लगी हुई थी खास बात है कि लिबनान के इसलामी प्रतिरोध ने इसराईली दावों को सीरे से खारिच किया हिजबुल्ला ने कबजे वाले सीरियाई गोलन हाइट्स के मजदल शम्स गाउं पर घातक हमले किये हिजबुल्ला ने जोर देकर कहा कि उसका इस घटना से कोई लेना देना नहीं है अरब न्यूजेजिंसी अलमयादीन ने इसराईली मीडिया के हवाले से दावा किया कि धमाका शायद आयन डोम एंटी एयर मिसाइल की वज़े से हुआ है जो अपने रास्ते से भटक गई और मैदान में जागिरी हमले की जाच की जा रही है कई रिपोर्ट से ऐसा संकेत मिलता है कि हमला एक बेकार इस्राईली तामीर इंटर्सेप्टर के कारण हुआ है वही हिजबुला या किसी अन्य समू का नाम लिये बिना लिबनानी सरकार ने हिंसा और हमलो के निंदा की एसकादम की अंतर श्री कानून का गोर उल्लंहन भताया 기uled the rocket at children playing soccer in a soccer field in evidence in northern Israel हिजबला then lied to the whole world and claimed they did not carry out this attack this is a lie we can confirm that in вкус Ibala murdered 10 children in this brutal attack and injured more than 20 were injured in this brutal attack. All were aged between 10 to 20 years old. This is an attack that comes after attack in the North for more than 9 months. बतादे कि इस समय इसराइली पियम अमेरीकी दौरे पर हैं मगर उन की निगाहें इसराइल पर बनी हैं दावा है कि गोलान हाइट्स पर हुए हमले के बाद नितन्याउ ने जल लोटने की बाद कही साथ ही कहा कि इसराइल इस जानलेवा हमले को नजरांदाज नहीं करेगा पैकि इसराइल जर लिबनान पर हमला कर सकता है आकडों की माने तो इसराइल ने हिजबुला के हमलों के जवाब में लिबनान बॉर्डर के पास के शहरों को तबाह किया है 90,000 से जादा लोग उत्तर की और भागने के लिए मजबूर हुए 460 से जादा लोग मारे भी गए है दावा है कि इन में जादा तर हिजबुला लड़ा के शामिल है एक्सपर्ट्स की माने तो एक गलत अनुमान भीशड तनाप को भढ़का सकता है साफ है कि इसराइल को इस हमले के पर काफी सोच समझ कर प्रतिक्रिया देनी चाहिए बता दे कि इसराइल ने साल 1968 के युद्ध में सीरिया से गोलन हाइट्स को अपने कबजे मिलिया जहां करीब 20,000 से जादा डू सरब रहते हैं इसराइल ने साल 1981 में इस इलाके पर पूरी तरह से कबजा जमा लिया जिस पर अंतर राश्री समुदाय ने काफी निंदा की खास बात है कि करीब 4 दशक बाद ततकाली नमर्की राश्पती दोनाल्ड टरंप ने इसराइल को मानेता दे कर आग में घी डालने का काम किया हाला कि बाकी परश्रिम देश इसराइल को गोलन हाइट्स में मानेता देने से बचते नजर आए है